गुरुरेव हरि साक्षात ब्रह्म विद्योपनिषद, इकतीसवां मंत्र। भगवान ही गुरु है, गुरु ही भगवान है। दोनों अलग अलग नहीं है, पृथक पृथक नहीं है। तो गुरु भक्तिम सदा कुर्यात, फिर ब्रह्म विद्योपनिषद कहता है तीसवा मंत्र। गुरु की भक्ति कर लो, सब मिल जाएगा, कुछ अप्राप्य नहीं होगा। फिर वेद कहता है, उत्तिष्ठत, जाग्रत, प्राप्य बरा निबोधत। अरे मनुष्यो, भगवान को जानना है ना, पाना है ना? हाँ हाँ। तो कैसे जानोगे? ना वेद बिन मनुते तम बृहंतम, जो वेद को नहीं जानता वो भगवान को नहीं जान सकता। शाठ्यायनी उपनिषद का चौथा मंत्र। तो भगवान को जानना है, वेद को पढ़ के जान लेंगे। नो, वेद को कोई नहीं जान सकता, ब्रह्मा नहीं जान सका। जब सृष्टि का प्रारंभ हुआ, भगवान से ब्रह्मा उत्पन्न हुआ तो वेद को भी प्रकट किया भगवान ने। तो ब्रह्मा ने वेद को पढ़ा, कुछ नहीं समझा। ब्रह्मा जिसने नथिंग से संसार बना दिया, वो भी नहीं समझ सका। तेने ब्रह्म हृदय आदि कबे मुह्यंत यत सूरय। तब भगवान ने तेने ब्रह्म हृदय आदि कबे आदि कवि माने ब्रह्मा को, उनके हृदय में ब्रह्मा के भगवान ने अपनी पावर दी। तब ब्रह्मा ने वेद को समझा। तो फिर आप क्या समझेंगे पढ़ के वेद को? फिर क्या करें जी? तब वेद कहता है, सुनो हम बतावें उपाय। उत्तिष्ठत जाग्रत प्राप्त बरान निबोधत। महापुरुष के पास, गुरु के पास जाओ, उससे वेद का अर्थ समझो, क्या लिखा है वेद में, क्या तात्पर्य है वेद का। अक्षर ज्ञान से नहीं मालूम पड़ेगा।
अनंत पारम गंभीरम दुर्विगाह्यम समुद्रवत। ग्यारहवें स्कंद के इक्कीसवें अध्याय का छत्तीसवां श्लोक। समुद्र से अधिक गंभीर है वेद। आप नहीं समझ सकते उसको। इसलिए महापुरुष गुरु के पास जाओ। कठोपनिषद पहले अध्याय के तीसरे बल्ली का चौदहवा मंत्र है। फिर वेद कहता है, आचार्यवान पुरुषो ही वेद। इस प्रकार तमाम वेद मंत्र कह रहे हैं कि गुरु और भगवान एक ही है और चाहे ये कह दो कि गुरु अंतिम तत्व है, चाहे ये कह दो भगवान अंतिम तत्व है। ये गुरु होता क्या है? कहते किसको है? अरे जीव ही गुरु है। तीन तत्व है ना? जीवात्मा, परमात्मा, माया। तो जो जीवात्मा परमात्मा को पा लेता है, उसको गुरु कहते हैं। ये जीव को पुरुष भी कहते हैं। तो जो पुरुष परम पुरुष को पा लेता है, उसको महापुरुष कहते हैं, उसी को गुरु कहते हैं। जैसे पावर हाउस से आपके घर में करंट आ रहा है, कहीं भी करंट जा रहा है, उस करंट को आपने पकड़ लिया तो आप पावर हाउस में चले गए। नदी समुद्र में मिल गई, समुद्र हो गई। तो गुरु माने भगवान को प्राप्त कर लेने वाला। अरे भगवान भगवान की तो बात छोड़ो, एक अक्षर का ज्ञान आप नहीं कर सकते बिना गुरु के। एक अक्षर शब्द नहीं, का, खा, ए, बी, अलिफ, बे, किसी लैंग्वेज का एक शब्द, एक अक्षर। कोई <laughs> बहुत बड़े विद्वान का बेटा पैदा हुआ है। अच्छा ठीक है। अब आए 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 ऐसे करता है बेचारा पहले पहल। उसकी माँ सबसे सरल शब्द का पहले उच्चारण सिखाती है।
आ, का आ, का नहीं बोल पाता। ला बोलो तो ता बोलता है। कितना परिश्रम करती है माँ, पहली गुरु। तो एक अक्षर आप बोल पाते हैं, फिर उसको लिखना सिखाता है टीचर। अपने आप लिख लो। अरे क्या क्या लिख ले? अरे जो बोल रहे हो, अरे नहीं लिख सकते। देखिए आप लोग इंग्लिश पढ़े हुए हैं, सब लोग यहाँ जो बैठे हैं, बड़े बड़े विद्वान। मैंने ऐसे मज़ाक बनाया एक बार, बनारस यूनिवर्सिटी में लेक्चर दे रहा था मैं तो एक इंग्लिश के प्रोफेसर आए। तो हमने कहा, आप तो इंग्लिश के बहुत बड़े विद्वान हैं, मैंने सुना है, एमए पढ़ाते हैं। <laughs> महाराज जी, हमने कहा अच्छा बर्कले की स्पेलिंग बताओ तो। बर्कले एक फिलासफर हुआ है, प्लेटो, कांट, ये सब फिलासफर है। <laughs> मैं तो नहीं जानता। अरे मैं बोल तो रहा हूँ बर्कले। नहीं, ये तो ठीक है महाराज जी, लेकिन स्पेलिंग उसकी अलग होती है। उसमें हमारे इंग्लिश में साइलेंट होता है, खोपड़ा बेंट होता है। क्या भाषा है जी आपकी। हमारी हिंदी संस्कृत में तो जो बोला जाता है वही लिखा जाता है। नहीं नहीं, हमारे यहाँ ऐसा नहीं होता। तो एक अक्षर का ज्ञान आप बिना गुरु के नहीं कर सकते। तो भगवान भगवान की बात तो बहुत दूर की है। <laughs> बिना गुरु के बहुत से लोग सोचते हैं, अरे क्या गुरु के चक्कर में पड़ो जी। ना, गुरु के चक्कर में पड़ना पड़ेगा और गलत गुरु के चक्कर में पड़कर सर्वनाश भी करना पड़ेगा। हे मुसीबत। निरयम ब्रजेत। ब्रह्म बड़े बड़े पुराण कहता है, गलत गुरु के संपर्क में गए तो नरक जाना पड़ेगा, वो गुरु तो जाएगा ही, तुमको साथ लेके जाएगा। और हम अगर ये सोच के कि खतरे में कौन पड़े, आपन ऐसे रहो और डायरेक्ट कांटेक्ट करो, इम्पॉसिबल, ऐसा नहीं हो सकता। उद्धव सरी के ज्ञानी को भगवान ने गोपियों के पास भेजा, अंगूठा छाप गोपियों के पास।
भगवान की बात सुनकर उद्धव ने कहा कि ये क्या भेज रहे हैं हमको? अपड़ गमार गोपियों के पास? नहीं नहीं, मैं तुमको इसलिए नहीं भेज रहा हूँ, उद्धव कि तुम उनसे कुछ सीखोगे। उनको सिखाए आओ, उनको ज्ञान दे आओ। तुम ज्ञानी हो ना? हाँ? वो अज्ञानी है, हमसे प्यार करती हैं, रोती रहती हैं। उनको समझा दो कि तुम ही ब्रह्म हो, किसी के चक्कर में ना पड़ो। हाँ अब ठीक है। समझाने गए थे उद्धव जी महाराज, और गोपियों ने समझा दिया उनको। और रोते हुए लौटे गोपियों को गुरु बना करके, तब कल्याण हुआ। उद्धव सरी के ज्ञानी, जिनके लिए भगवान ने कहा है, नो धवोर्णोपि मन्यून। उद्धव मुझसे थोड़ा भी कम नहीं है, इतना बड़ा ज्ञानी है। तो गुरु के बिना काम नहीं चलेगा और सारे वेद कह रहे हैं। अब पुराणों में चलिए। पुराणों का जो सिरमौर है भागवत, जिसको वेद का दर्जा प्राप्त है। भागवत क्या कहती है? भगवान ने स्वयं कहा, नाहमिज्या प्रजातिभ्याम तपसोपशमेन च तुष्येयम सर्वभूतात्मा गुरु शुश्रूषया यथा। ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, बाणप्रस्थ, संन्यास के जो धर्म मैंने वेदों में बताए हैं, उनका ठीक ठीक पालन करने से भी मैं प्रसन्न नहीं होता। और गुरु की जो सेवा कर ले तन मन धन से, मैं उससे प्रसन्न हो जाता हूँ, बिना मेरी भक्ति किए। गुरु की भक्ति करे, प्रसन्न मैं हो रहा हूँ। लो। <laughs> इतना प्यार करते हैं गुरु से भगवान।
मद भक्त दसम स्कंध के अस्सीवे अध्याय का चौतीसवां श्लोक है ये। फिर भगवान ही कह रहे हैं, देवता बांधवा संता, संत आत्मा हमेव च। ये महापुरुष, ये गुरु, मेरी आत्मा है, आत्मा। और आत्मा क्या बस अहमेव मैं हूँ, ऐसा समझो। ग्यारहवें स्कंद के छब्बीसवें अध्याय का चौतीसवां श्लोक। फिर भागवत कहती है, रजस्तमश्च सत्वेन सत्पंचोपशमेन च। एतत्सर्वं गुरौ भक्त्या पुरुषो ह्यंजसा जयेत। सातवें स्कंद के पंद्रहवें अध्याय का पच्चीसवां श्लोक नारद जी कहते हैं युधिष्ठिर से कि तीन गुण है जिससे संसार दुखी है। इनमें रजोगुण, तमोगुण, दो गुणों को सत्व गुण से जीता जाता है। और सत्व गुण को भी जीतने के लिए भक्ति के द्वारा साधन करना पड़ता है। लेकिन इतना बड़ा परिश्रम करके कोई जीत ले, ये बहुत कठिन है। ये सब गुरु भक्ति से आप जीत सकते हैं।